Hello friends, welcome back to my YouTube channel RAGHAV eLEARNING. और फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करने वाले हैं इंट्रोडक्शन ऑफ Plant Biotechnology. जो आपका पेपर जो है, ये जो पेपर आप देख रहे हैं, ये पेपर सन 2021 में हुआ था, ठीक है, 5th semester का पेपर है। तो जिन भाई लोगों की इस पेपर में बैक लगी हुई है वो इस पेपर को ध्यान से देखें और इसके सभी उत्तर को जो इसमें उत्तर बताऊंगा उसको ध्यान से ज़रूर देखें, ठीक है, जिससे कि इस बार आपकी बैक ना लग जाए, ठीक है। आप लोग बिल-, बिल्कुल पूरी तैयारी करके जाइएगा, क्योंकि इस बार भी अगर आप इसमें कुछ गड़बड़ कर देते हैं तो फिर आप 5 साल में पहुंच जाएंगे और ये दोस्तों बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले एक बार आपसे कहूँगा कि इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों। ये पेपर ढूंढने में मुझे थोड़ा सा मेहनत तो लगी है यार, और ये वीडियो जो आप देख रहे हैं इसको भी बनाने में थोड़ी सी मेहनत लग जाती है, ठीक है। तो अगर आप, अगर आप जानते हैं, अगर आप महसूस कर रहे हैं जो मेहनत लगती है, तो आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करिएगा, जिससे कि अगर आगे आपका कोई पेपर बैक लगे तो आप धीरे से हमारे पास एक कमेंट कर दीजिएगा हमारे किसी भी वीडियो में कि सर मेरा इसमें बैक लगा है और वीडियो बनाइए, आपको तुरंत उस पर वीडियो मिल जाएगा। तो पहला फ्रेंड्स आपका क्वेश्चन है, national research centre on Plant Biotechnology कहाँ स्थित है? तो इसका आपका राइट आंसर है नई दिल्ली, ठीक है। ये फ्रेंड्स कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में, ठीक है। फ्रेंड्स इनके बारे में मैं ज़्यादा ब्रीफ नहीं करूंगा आपको, ठीक है, डायरेक्टली इनका आंसर बताऊंगा। और आप सबके पास दोस्तों मॉडल होगा, मॉडल पेपर जो इसका है उसको आप ध्यान से पढ़िए। उस मॉडल के पे-, पी-, पेपर के पीछे जो है आपको बहुत सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे, उनको याद कर लीजिए, उनको ध्यान से पढ़ लीजिए, आराम से आपका निकल जाएगा, ठीक है। सिर्फ 17 नंबर चाहिए होते हैं एक पेपर को पास करने के लिए, तो बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए, बिल्कुल विदाउट टेंशन जाइए और पेपर आपका बहुत अच्छा होगा। ये raghav eLEARNING की तरफ से पेपर, ठीक है। प्रतिबंध एंडोन्यूक्लियस एंजाइम की खोज की थी, तो इसका फ्रेंड्स आपका राइट आंसर है डब्ल्यू आर बर, ठीक है। इन्होंने प्रतिबंध एंडो-, एंडोन्यूक्लियस एंजाइम की खोज की थी, ठीक है। टैंक एंजाइम को किससे निकाला जाता है? तो जो टैंक एंजाइम होते हैं फ्रेंड्स उनको निकाला जाता है थर्मोफिलस या क्वाटिस, क्वाटिकस, ठीक है। आगे बढ़ेंगे फ्रेंड्स, विकृतीकरण का तापक्रम होता है फ्रेंड्स, इसका बहुत जगह से मैंने सर्च करके इधर उधर सुना तो मुझे ये पता चला ये 56 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है, इस या इससे ऊपर होना चाहिए। तो इससे ऊपर तो ये तीनों हैं, तो आप लोग देख लीजिएगा, अगर आपको कहीं से मिलता है तो बहुत अच्छी बात है। और अगर आपको आप में से किसी को इसका आंसर राइट आंसर पता है तो आप लोग कमेंट करके बताइए, जिससे कि आपके और भाई लोग हैं उनका भी एक नंबर तैयार हो जाए, ठीक है। आगे चलेंगे फ्रेंड्स, इससे आपको 8 से 9 क्वेश्चन जरूर मिलेंगे फ्रेंड्स, पिछले पेपर से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। इनएक्टिवेशन के लिए उपयुक्त तापक्रम होता है, इसका राइट आंसर है आपका बी, ठीक है, 25 डिग्री सेंटीग्रेड प्लस माइनस 2। आगे बढ़ेंगे फ्रेंड्स, कायिक विभिन्नता, ठीक है, कायिक विभिन्नता शब्द किसके द्वारा दिया गया? तो फ्रेंड्स जो कायिक विभिन्नता शब्द था वो आपका दिया गया था लार्किन और स्क्रो स्कोक्रोफ्ट के द्वारा, ठीक है। आगे बढ़ेंगे फ्रेंड्स, वीडियो आपका ज़्यादा लंबा ना हो इसलिए मैं जल्दी जल्दी बताऊंगा, और आपको एक बार में नहीं समझ में आता तो आप वीडियो को दो बार देख सकते हैं, ठीक है, वो आपके ऊपर डिपेंड है, ठीक है। निम्न में कौन सा प्रतिबंध एंजाइम नहीं है? तो इसका फ्रेंड्स आपका राइट आंसर है इसका फ्रेंड्स आपका राइट आंसर है इको आर आई, ठीक है, ये वाला, ठीक है फ्रेंड्स। आगे बढ़ेंगे, N B P G R, ठीक है, N B P G R कहाँ स्थित है? तो इसका फ्रेंड्स आपका राइट आंसर है न्यू दिल्ली में, ठीक है। आगे बढ़िएगा, डीएनए आरएनए का वह खंड जो रेडियो एक्टिव चिन्हित होता है कहलाता है। तो फ्रेंड्स इसका आपका राइट आंसर है अन्वेषी, ठीक है, इंग्लिश में इसको क्या बोलते हैं? प्रोब, ठीक है। फ्लेवर सेवर पराजीनी प्रजाति है, तो वो दोस्तों ये जो पराजीनी प्रजाति वो आपकी है टमाटर की, यानी टोमेटो की, ठीक है। आगे बढ़िएगा, टमाटर की कोशिका भित्ति को मुलायम करने के लिए कौन सा एंजाइम उत्तरदायी होता है? तो टमाटर की कोशिका भित्ति को मुलायम करने के लिए आपका पॉलीगैलेक्टोन्यूरोस न्यूरोनेस ये आपका उत्तरदायी होता है, ठीक है। कौन सा फ्रेंड्स होता है? ये वाला। ग्लाइफोसेट के लिए इंजीनियर की गई फसल किसके लिए प्रतिरोधी होती है? तो इसका आपका फ्रेंड्स राइट आंसर है शाकनाशी, ठीक है, यानी हर्बिसाइड्स। आगे बढ़ेंगे फ्रेंड्स, सुनहरे चावल में अधिकता होती है विटामिन ए की, ठीक है, सुनहरे चावल में आपकी विटामिन ए की अधिकता होती है। आगे बढ़िए फ्रेंड्स, निम्न में से कौन सा आणविक चिन्हक सर्वप्रथम विकसित किया गया? तो इसका फ्रेंड्स आपका राइट आंसर है आर एफ एल पी, ठीक है, आर एफ एल पी, ठीक है, ये जो था सबसे पहले विकसित किया गया था। आगे बढ़ेगा फ्रेंड्स, आणविक चिन्हक आधारित होते हैं, तो वो दोस्तों आधारित होते हैं डीएनए पे, ठीक है, किस पे आधारित होते हैं? डीएनए पे। आगे बढ़ेगा, निम्न में से कौन पराजीनी फसलें हैं? ठीक है, निम्न में से कौन पराजीनी फसलें हैं? तो इसका आपका राइट आंसर है ये सभी फसलें फ्रेंड्स आपकी पराजीनी है, ट्रांसजीनिक है, ठीक है। अगला, द्विबीजपत्री पौधों में किरीट पिटका रोग उत्पन्न किया जाता है, तो ये जो रोग होता है वो एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमेसियस द्वारा उत्पन्न किया जाता है।
Right answer next question friends, R DNA अणु बनाने की प्रक्रिया कहलाती है, तो इसकी राइट आंसर है आपका पुनर्योगज डीएनए टेक्निक, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, परपोषी कोशिका में आरडीएनए को प्रवेश कराना कहलाता है, तो परपोषी कोशिका में आरडीएनए को प्रवेश कराना फ्रेंड्स आपका कहलाता है ट्रांसफॉर्मेशन, इंग्लिश में, हिंदी में बोले तो रूपांतरण, ठीक है। किस विधि द्वारा डीएनए खंडों को उनके आकार एवं उनके उन पर पाए जाने वाले आवेश के आधार पर, ठीक है, अलग अलग किया जाता है, तो इसका फ्रेंड्स आपका राइट आंसर है जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस, ठीक है। आगे बढ़िएगा, निम्न में कौन पौधों में जीन स्थानांतरण की आर अपरोक्ष विधि है, ठीक है। मैं आपको पढ़ के बताता हूँ, थोड़ा सा जूम आउट भी करता हूँ, ठीक है। तो इसका आपका फ्रेंड्स राइट आंसर है एग्रोबैक्टीरियम के माध्यम से। आगे बढ़ेगा, टीआई प्लाज्मिड के टी डीएनए से ट्यूमर उत्पन्न करने वाले जीनों को हटाना कहलाता है। फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हमें नहीं मिला है, अगर आपको किसी को मिलता है तो आप लोग हमें कमेंट करके जरूर बताइए, ठीक है। एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमेफेसियंस संक्रमित करता है, तो वो फ्रेंड्स आपको संक्रमित करता है द्विबीजपत्री फसलों को, ठीक है। डीएनए अणु में प्रतिबंध एंडोन्यूक्लियस के लिए अभिज्ञान स्थल होता है, तो ये इसका दोस्तों आपका राइट आंसर है उपरोक्त सभी, ठीक है, उपरोक्त सभी। टेट्रासाइक्लिन है एक, तो इसका फ्रेंड्स राइट आंसर ए और बी दोनों, ठीक है। आगे चलेंगे, प्लाज्मिड अतिरिक्त क्रोमोसोमी अनुवांशिक पदार्थ होते हैं, तो वे दोस्तों होते हैं आपके बैक्टीरिया में, ठीक है, किसमें, बैक्टीरिया में। आगे बढ़ेगा, पीसीआर में उपयोग किया जाने वाला एंजाइम है, तो पीसीआर में उपयोग किया जाने वाला एंजाइम दोस्तों होता है आपका टैक पॉलीमरेज, ठीक है। आगे बढ़ेगा, पीसीआर की खोज, very most important question for biotechnology, ठीक है, बिल्कुल आप इसको याद रखिए, जितनी खोजें हैं ये सब आप याद करके रखिए, ठीक है। कैरी मुलिस ने। निम्न में पादप वाहक का उदाहरण है, तो पादप वाहक का उदाहरण आपका है सी ए एम वी, ठीक है। आगे बढ़ेंगे फ्रेंड्स, प्लाज्मिड में ये अक्षर जो होते हैं बी और आर, ये किसको प्रदर्शित करते हैं, वैज्ञानिक के नाम को, ठीक है, और बैक्टीरिया के विभेद के प्रकार को, तो इसलिए आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों।
प्लाज्मिड पाया जाने वाला डीएनए होता है, तो प्लाज्मिड में पाया जाने वाला दोस्तों डीएनए होता है वर्तुल एवं द्विरज्जुकी। सीडीएनए में, सीडीएनए लाइब्रेरी में सी दर्शाता है, तो जो सी होता है वो आपका पूरक को दर्शाता है, कॉम्प्लीमेंट्री को दर्शाता है, ठीक है। दो डीएनए खंडों को जोड़ने के लिए किस एंजाइम का उपयोग किया जाता है? तो दो डीएनए खंडों को जोड़ने के लिए आपका यूज किया जाता है टू डीएनए लाइगेज, ठीक है। सामान्यतः जेनेटिक इंजीनियरिंग में किस प्रतिबंध एंजाइम का उपयोग किया जाता है? तो वो दोस्तों है आपका टाइप फर्स्ट, ठीक है, टाइप फर्स्ट प्रतिबंध एंजाइम। जैव प्रौद्योगिकी शब्द का इस्तेमाल सर्वप्रथम किसके द्वारा किया गया? ठीक है, ये भी देखिए आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है। पहले आपका क्वेश्चन जो था इससे पहले कि पीसीआर की खोज किसने की, कैरी मुलिस ने। अब आपका क्वेश्चन आया कि जैव प्रौद्योगिकी शब्द का इस्तेमाल सबसे पहले किसने किया, तो इसका आपका राइट आंसर है फ्रेंड्स, इसका आपका राइट आंसर है कार्ल एरेकी, ठीक है। आगे बढ़ेंगे फ्रेंड्स, वायरस मुक्त पौधों को प्राप्त किया जा सकता है, ठीक है, इनमें से किस कल्चर के, किस प्रकार की कल्चर के द्वारा हम लोग वायरस मुक्त पौधों को प्राप्त कर सकते हैं? तो इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स आपका <clears throat> मेरिस्टेम कल्चर के द्वारा, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, द्वितीय उपापचय के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो इसका आपका राइट आंसर है फ्रेंड्स प्रोटोप्लास्ट संवर्धन का, ठीक है, प्रोटोप्लास्ट संवर्धन का। कायिक भ्रूण से जड़ और तने के विभाजन होने की प्रक्रिया कहलाती है, तो ये आपकी कहलाती है फ्रेंड्स भ्रूण जनन आपका, ठीक है, एम्ब्रियोजेनेसिस इंग्लिश में बोले तो। ऊतक संवर्धन के लिए उपयोग में लाए जाने वाले पौधे के भाग को कहा जाता है, तो ऊतक संवर्धन के लिए उपयोग में लाए जाने वाले पौधे के भाग को फ्रेंड्स हम लोग कहते हैं कर्तोतक, ठीक है, क्या कहते हैं, कर्तोतक। आगे बढ़ेंगे, परागकोश कल्चर प्राप्त होते हैं, तो जो परागकोश कल्चर प्राप्त जो होते हैं वो दोस्तों आपको द्विगुणित प्राप्त होते हैं, ठीक है, किस टाइप के, द्विगुणित, ठीक है, डिप्लोइड इंग्लिश में बोले तो डिप्लोइड। आगे बढ़िएगा, कैलस है, तो कैलस फ्रेंड्स आपका है कोशिकाओं का असंगठित समूह, ठीक है, कोशिकाओं का असंगठित समूह। पूसा जय किसान किसका कायिक वेरिएंट है? तो ये फ्रेंड्स आपका है ब्रेसिका जेनेसिया, ठीक है, ब्रेसिका जेनेसिया का वार कायिक वेरिएंट है। प्रोटोप्लास्ट संकलन के लिए किस रसायन का प्रयोग किया जाता है? तो फ्रेंड्स इसका आपका राइट आंसर है पॉलीइथाइलीन ग्लाइकॉल, ठीक है, प्रोटोप्लास्ट संगठन के लिए, संकलन के लिए इसका यूज किया जाता है। ऊतक कल्चर द्वारा विकसित क्लोनों में पाई जाने वाली विभिन्नता कहलाती है, तो ये होती है फ्रेंड्स आपकी कायिक विभिन्नता, ठीक है, कौन सी होती है, कायिक विभिन्नता, ठीक है, इंग्लिश में बोले तो सोमोक्लोनल वेरिएशन।
निम्न ताप संरक्षण में पादप अंगों को कितने डिग्री तापमान पर द्रव द्रव नाइट्रोजन में संरक्षित करते हैं? तो उसका आपका राइट आंसर है minus one ninety six degree Celsius या डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। साइब्रिड किसके संकलन से बनता है? ठीक है, आपका 46 नंबर क्वेश्चन है फ्रेंड्स, साइब्रिड किसके संकलन से बनता है? तो इसका आंसर जो है वो नहीं मिल पाया, ठीक है, मैं आपको गलत नहीं बताऊंगा, इसका आंसर नहीं मिला है, आप लोग देख लेना और स्क्रीनशॉट मार दो इसका और ढूंढ के कहीं से भी आप इसको कर लेना, ठीक है। कायिक संकरण में प्रोटोप्लास्ट का संकलन होता है, तो इसका फ्रेंड्स आपका राइट आंसर है दो कायिक कोशिकाओं का संकलन, ठीक है। डिजिटल डिजिटेलिस लैनाटा की कोशिकाओं की उपस्थिति में बीटा मेथिल डिजिटॉक्सिन का बीटा मेथिल डायोगोजिन में परिवर्तित होना कहलाता है। तो इसका फ्रेंड्स आपका राइट आंसर है रूपांतरण, ठीक है, क्या है? रूपांतरण। त्रिगुणीय पौधों को प्राप्त किया जा सकता है, तो त्रिगुणीय पौधे हैं जो उनको आप प्राप्त कर सकते हैं भ्रूण पोष संवर्धन द्वारा, ठीक है। आगे बढ़ेगा, दूरस्थ संकरण से प्राप्त संकरों के भ्रूणों का बचाव किया जा सकता है, तो ये दोस्तों आपका इसका राइट आंसर है भ्रूण संवर्धन द्वारा, ठीक है। फ्रेंड्स वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, बिना लाइक किए आप मत जाइएगा, आप वीडियो पूरा देख लेते हैं और लाइक नहीं करते हैं फ्रेंड्स, तो थोड़ी सी मेहनत को आप साकार करिए और इसको लाइक जरूर कर दीजिए, ठीक है। कोशिका भित्ति रहित कोशिका को कहा जाता है, तो कोशिका भित्ति रहित जो कोशिका होती है उसको फ्रेंड्स हम लोग कहते हैं प्रोटोप्लास्ट, ठीक है, क्या कहते हैं? प्रोटोप्लास्ट। <clears throat> और फ्रेंड्स इसके बाद में आपका अगला back paper कौन सा लगा है तो आप ये भी कमेंट करके बताइए हमें, तो मैं उसके ऊपर भी आपको पिछले साल वाला पेपर आपका सोल्यूशन वीडियो उसका बना दूंगा, ठीक है, इसी टाइप का, अगर आगे भी आपका एक और बैक लगा है तो, ठीक है। बीएपी क्या है? तो बीएपी फ्रेंड्स आपका है साइटोकाइनिन, ठीक है, क्या है बीएपी? साइटोकाइनिन। अगुणित पौधों को प्राप्त किया जा सकता है, तो यह है परागकोश संवर्धन के द्वारा, ठीक है, अगुणित पौधों को परागकोश संवर्धन के द्वारा प्राप्त किया जा सकता है। फ्रेंड्स ये आपका थोड़ा सा कठिन पेपर है तो उसको आप ध्यान से दीजिएगा। सूक्ष्म प्रवर्धन के लिए सामान्यतः पौधे के किस भाग का उपयोग किया जाता है? तो सूक्ष्म प्रवर्धन के लिए पौधे के परागकोश का उपयोग किया जाता है, ठीक है। जर्महीन दशाओं में कर्तोतकों को पोषक पदार्थ पर स्थानांतरित करने की प्रक्रिया कहलाती है, तो इसका फ्रेंड्स आपका राइट आंसर है सब कल्चरिंग, ठीक है, क्या कहलाती है? सब कल्चरिंग, ठीक है। कोशिका वृद्धि के लिए <clears throat> पोषक पदार्थों का उपयुक्त पीएच होता है, तो कोशिका वृद्धि के लिए फ्रेंड्स आपका राइट पीएच होना चाहिए 5.5 टू 5.8, ठीक है, 7 से कम होना चाहिए, ठीक है।
किसी पादप कोशिका के संपूर्ण पौधे में विकसित होने की क्षमता कहलाती है पूर्ण सख्तता, ठीक है, पूर्ण सख्तता, टाइपोपोटें टाइपोपोटेंसी, ठीक है। निम्न में किसका निर्जमीकरण रसायन के द्वारा किया जाता है? तो धातु के जो उपकरण होते हैं उनका निर्जमीकरण जो है वो फ्रेंड्स केमिकल के द्वारा किया जाता है, ठीक है। विटामिन और अमीनो अम्लों का निर्जमीकरण किया जाता है तो वो किया जाता है फ्रेंड्स अल्ट्रा फिल्ट्रेशन के द्वारा, ठीक है, अल्ट्रा फिल्ट्रेशन के द्वारा। फ्रेंड्स आपका जो back paper अगला लगा है उसका कमेंट में ज़रूर बताइए, तो मैं उसका वीडियो एक आपको उपलब्ध कराऊंगा, ठीक है। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करिएगा, अगर आप वीडियो में यहाँ तक आए हैं तो वीडियो को लाइक करिएगा, ठीक है। पादप ऊतक संवर्धन का जनक कौन है? तो पादप ऊतक संवर्धन का जन, जनक जो है वो है जी हैबरलैंड, ठीक है, जी हैबरलैंड। तो फ्रेंड्स ये था आपका plant biotechnology BSc agriculture 5th semester का सोल्यूशन जो सन 2021 में पेपर आया था, ठीक है। और चल मिलेंगे फिर फ्रेंड्स अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।